हेलो सेमें इंडिमेटिए इस्ट का पेपर जबर्दस गया है इजी आया येस वेरी गुड आपका पेपर बहुत अच्छा गया आप लोग ने जबर्दस फीटबाइक दिया पेपर के आने के बाद की सार हमारा चीफ पार्टर के एक्जाम गया कॉस्ट एफियुम का पेपर इतना डिफिकल्ट आया था सब बच्चे डर गए थे डायरेक टाइस का पेपर इजी आया ठीक है वेरी बुड अब भुल जाओ मेरे को मेसेज करना बंद कर दो मेरे को रिस्पॉंस करना बंद कर दो मैं किसी का रिप्लाई नहीं करूँगा सारे बच्चे मेरे को कोशिन आ इडिटी जो आपका कल का एक्जाम है आज शाम को MEPLC में पकास आना और पुरा इडिटी सेल पर जबरदस तरके से चीर फार करके रिवाइस करेंगे ताकि आज जितना आपका डीटी का पेपर अच्छा गया है उससे भी जादा अच्छा कल आपका डीटी का पेपर जाना प्लीज डीटी के बार में डिसकुशन करना बंद कर दीजे आई डीटी फेल फोकस मेनद करिए तीन चीजों को याद रखिएगा कस्टम को रिवेजिन पहले करना जीएस्टी में इंपर्टिन टॉपेक्स पहले रिवेजिन करना और 40-60 का रूल याद रखना कि फर्स 40 मिन में आपको 60 मिनिट्स में आपको 40 मांक से क्योर करना है वेरी गौड और दीवेस्ट मिलते आप से मिलते आप से बूस्टर रिवेजिन में